बच्चों नमस्कार, आओ करें और सीखें भाग संख्या 110 में आज हम सीखेंगे पूर्ण संख्याओं का संख्या रेखा पर प्रदर्शन। बच्चों पहला प्रश्न है, पूर्ण संख्या तीन को संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए। तो बच्चों आपको एक संख्या रेखा दी हुई है, इस पर हमें तीन को प्रदर्शित करना है। तो बच्चों संख्या रेखा में प्रदर्शित करना बहुत सरल होता है। हम सबसे पहले जीरो से एक दो तीन तक अंक गिनकर हम जीरो से लेकर तीन तक घूमते हुए तीर से हम एक चिन्ह बना देते हैं। इस प्रकार से यह संख्या रेखा तीन को प्रदर्शित करता है। इसी प्रकार बच्चों प्रश्न क्रमांक दो, पूर्ण संख्या पाँच को संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए। बच्चों इस प्रश्न में भी हम जीरो एक दो तीन चार पाँच तक हम अंक को गिनते हैं और हम जीरो से पाँच तक घूमते हुए तीर की सहायता से निशान लगा देते हैं। इस प्रकार से संख्या रेखा पाँच प्रदर्शित हो जाती है। बच्चों अब हम प्रश्न क्रमांक तीन को देखते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन में एक संख्या रेखा प्रदर्शित है जिसमें जीरो से चार तक एक तीर का चिन्ह लगा हुआ है। हमें बताना है संख्या रेखा पर प्रदर्शित संख्या का मान। तो बच्चों इसका उत्तर आएगा चार, क्योंकि यह तीर जीरो से चार तक गया है तो इसका उत्तर है चार। अब प्रश्न क्रमांक चार में जीरो से आठ तक घूमता हुआ तीर लगा हुआ है, अतः हमें संख्या रेखा पर प्रदर्शित संख्या का मान बताना है। तो बच्चों इसका उत्तर आएगा आठ, क्योंकि यह घूमता हुआ तीर जीरो से आठ तक गया है। बच्चों अब हम प्रश्न क्रमांक पाँच को देखते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच में लिखा है, आप कोई तीन संख्याओं को स्वयं मानकर उसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करिए। बच्चों आपको एक संख्या रेखा जीरो से नौ तक आपके सामने प्रदर्शित है। अब इसमें हमको तीन संख्या रेखा बनाना है। बच्चों हम सबसे पहले जीरो से चार तक घूमते हुए तीर की सहायता से एक चिन्ह बनाते हैं जो संख्या रेखा चार को प्रदर्शित करता है। इसी प्रकार हम दूसरी संख्या रेखा के लिए जीरो से छः तक एक तीर की सहायता से चिन्ह बनाते हैं जो संख्या रेखा छः को प्रदर्शित करता है। अब हम तीसरी संख्या के लिए जीरो से नौ तक एक घूमते हुए तीर की सहायता से चिन्ह बनाते हैं जो संख्या रेखा नौ को प्रदर्शित करता है। बच्चों आज इतना ही, अगले वीडियो में जल्द से जल्द मिलेंगे। आपसे एक अनुरोध है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नए नए वीडियो जब भी अपलोड होते हैं तो आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। धन्यवाद।